मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का एक बयान बड़ा चर्चित होता था। आप 2013 की बात कर रहे हैं, जून 2013 में गोवा कार्यकारिणी होती है, नरेंद्र मोदी चेयरमैन बनाए जाते हैं चुनाव प्रचार के, और उसके बाद आप लोग <clears throat> जाना बंद कर देते हैं सचिवालय में और इस्तीफे होते हैं सब। उन दिनों एक बात नीतीश कुमार अक्सर कहा करते थे कि बिहार में एक मोदी हैं और वो काफ़ी हैं। तो लोग कहते थे कि अच्छा, कभी सुशील मोदी ने नीतीश कुमार को प्रोजेक्ट किया, अब नीतीश कुमार सुशील मोदी को प्रोजेक्ट कर रहे हैं। और ये बात बार बार कही जाती थी कि नहीं, बिहार में है ना एक मोदी, हमें दूसरे मोदी की ज़रूरत नहीं है। आपने कभी इस बयान को काउंटर नहीं किया पब्लिकली,
देखिए, नीतीश जी ने बड़ी ईमानदारी के साथ बीजेपी के सभी शीर्ष नेताओं को ये जाके बता दिया था, राजनाथ जी को, नितिन गडकरी जी को, अरुण जेटली जी को, कि अगर नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री के उम्मीदवार होंगे तो मेरे लिए गठबंधन में रहना मुश्किल होगा। उन्होंने छिपाया नहीं, कोई उन्होंने धोखे से अचानक तोड़ दिया ऐसा नहीं है। उन्होंने 6-8 महीना पहले ही जाकर बता दिया था और हम लोग को भी बता दिया था कि भाई देखो, हमारी मौजूद जो भी उनकी राजनीतिक थी जो है कि अगर ये होंगे उम्मीदवार, अगर घोषित करते हैं तो भी हम तो गठबंधन में तो मुझे साथ देना पड़ेगा, तो फिर मैं ये सरकार नहीं चल सकती है। और फिर जब गोवा में हुआ सारा चीज़ हुआ तो उन्होंने, चूँकि वो कोई अचानक हो गया, अचानक तोड़ दिया, तो उन्होंने सारी बातों को से केंद्रीय नेतृत्व को जानकारी में सारी चीज़ें उन्होंने की जो है उनको समझाने का सारा प्रयास हुआ, लेकिन वो नहीं तैयार थे, तो गठबंधन टूट गया।
और उसके बाद आप लोग प्रतिपक्ष में आ गए। आपने एक चिट्ठी लिखी थी, वो चिट्ठी मैं अपने साथ लेकर आया हूँ। ये चिट्ठी 6 अगस्त 2015 को लिखी गई। तो 2010 में जनादेश मिला, 15 तक के लिए नीतीश ने अपनी सरकार बचाई, समर्थन लिया, आप लोग विपक्ष में आ गए। उसमें आप चिट्ठी में लिखते हैं कि नीतीश कुमार धोखेबाज हैं, उन्होंने लालू प्रसाद के साथ धोखा किया। क्या धोखा किया नीतीश कुमार ने लालू प्रसाद के साथ? ये 2015 में लिख रहे थे आप। आपकी नज़र में क्या धोखा किया था?
देखिए, इन बातों का कोई मतलब नहीं है।
समता पार्टी बनाना?
ये गठबंधन टूट गया तो गठबंधन, मुझे अभी तक याद है, यशवंत सिन्हा जब विधानसभा में विपक्ष के नेता थे तो लालू ने खड़े होकर कहा कि आपने पार्लियामेंट के अंदर राम जन्मभूमि का विरोध किया, फलाना किया।
जी।
तो यशवंत सिन्हा खड़े हुए और कहा कि लालू जी, मैं जहाँ रहता हूँ ईमानदारी से रहता हूँ, उसमें चंद्रशेखर के साथ था, मैं बीजेपी का विरोधी था, तो अब हमसे उम्मीद करते हैं कि हम राम जन्मभूमि के पक्ष में बोलते, और आज मैं बीजेपी में हूँ तो मैं बीजेपी के पक्ष में बोल रहा हूँ।
तो यही उसका उत्तर है कि भाई जब हम विपक्ष में हैं तो उनके खिलाफ में ना बोलेंगे, और जब साथ में हैं तो उनके पक्ष में बोलेंगे।
मैं सुशील मोदी जी आपके तर्क से सहमत होना चाहता हूं, लेकिन बिहार की जनता ये सवाल पूछती है कि ये किस किस्म की पॉलिटिकल मैनूवरिंग है कि सुशील मोदी अगस्त 2015 में कहते हैं कि नीतीश धोखेबाज, उन्होंने लालू को धोखा दिया, भाजपा ने 3-3 बार मुख्यमंत्री बनाया उनको धोखा दिया, जीतन राम मांझी को धोखा दिया, नरेंद्र मोदी को कैंसिल करके डिनर अतिथि देवो भव की परंपरा का अपमान किया। आप ये सब बातें कहते हैं, चुनाव होते हैं, आप हारते हैं, वो जीतते हैं अपने गठबंधन के साथ, और 2017 में आप फिर साथ हो जाते हैं। तो पब्लिक ये जानना चाहती है कि आपने एक पॉलिटिकल पॉस्चरिंग ली, आपका ये आरोप था कि 2010 का जनादेश आपको और जेडीयू को मिला और उन्होंने उस जनादेश का अपमान किया। फिर लोग कहते हैं उसी तर्क को एक्सटेंड करके कि 2015 का जनादेश जेडीयू और आरजेडी को मिला, तो जो नीतीश ने आपके साथ किया वही आपने फिर जनादेश के साथ कर दिया। ये सवाल पूछा जाता है।
इसका जवाब तो नीतीश जी देंगे, लेकिन एक बता दूं कि जिस दिन गठबंधन टूटा और लालू के साथ गए तो मैं जानता था कि बहुत दिन तक ये चलेगा नहीं, क्योंकि लालू और नीतीश कभी एक साथ काम कर ही नहीं सकते।
जी। अच्छा,
दोनों में 36 जो है सोच में, समझदारी में, काम करने के तरीके में। और मैं अगर 15 साल नीतीश जी का तो मैंने निभाया अगर इतने लंबे समय तक, मैं उनकी साइकोलॉजी को, उनके काम करने के तरीके को जानता हूँ। और lalu yadav के साथ देखिए कोई शरीफ आदमी काम कर ही नहीं सकता। मैं एक लाइन में आपको बता दूँ, कोई भी, क्योंकि उनका जो इरेटिक हैं, केओटिक हैं, उनको कोई नियम से, कानून से, व्यवस्था से, डिसिप्लिन से कोई मतलब नहीं है।
क्यों?
तो इस तरह के आदमी के साथ ना कोई सरकार चला सकता, ना कोई पार्टी चला सकता। बहुत दिनों तक इस तरह के आदमी के साथ नहीं चल सकता। दरबार लगा हुआ है, लोग बैठे हुए हैं, कोई समय की मर्यादा नहीं, कुछ नहीं, क्या बोल दिया, क्या खा लिया, क्या कर दिया, IS को कह दिया खैनी लगाओ, पीक दाल ले आओ, से लेकर फिर lalu yadav जब नीतीश जी मुख्यमंत्री थे अभी और लालू जी का बेटा था डिप्टी सीएम, तो रोज़ मुझे मालूम है कि फ़ोन करके इसका ट्रांसफ़र करो, उसकी पोस्टिंग करो, ये दरोगा वो दरोगा। तो कोई मुख्यमंत्री ये सब टॉयलेट नहीं कर सकता है जी।
इसी आवास में रहा करते थे तेजस्वी यादव, 5 देशबंधु मार्ग।
ये जो आलीशान बंगला देख रहे हैं, करोड़ों रुपए इसमें खर्च हुआ इसके फर्निशिंग के अंदर, और इस बंगले को रखने के लिए वो सुप्रीम कोर्ट तक गए। फिर सुप्रीम कोर्ट ने 50,000 का हर्जाना लगाया उनके ऊपर, हाई कोर्ट से हार गए, फिर सुप्रीम कोर्ट गए और सुप्रीम कोर्ट ने खाली करने का आदेश ही नहीं दिया, 50,000 रुपया उनको जुर्माना लगाया कि आप एक मकान के लिए आप सुप्रीम कोर्ट आए। तो इसलिए देखिए जो लालू का जो पूरा परिवार है, और जो स्थिति बना दिया था हम लोगों ने, मैंने करीब 42 प्रेस कॉन्फ्रेंस किया मैंने, और एक एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में तथ्यों के साथ उनकी जो अवैध संपत्ति थी उसका मैंने खुलासा किया।
जी।
उसके बाद कोई सरकार नहीं चल सकती है। और एक भी खुलासे का खंडन करने को उनमें चूँकि डॉक्यूमेंट्री एविडेंस के साथ एक एक डॉक्यूमेंट्स सारे के सारे, तो लगातार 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 2 महीने तक।
IRCTC घोटाला और जितने भी उस समय में संपत्ति को लेकर आए।
और फिर सरकार जिस तरह से बिहार के अंदर शहाबुद्दीन का मामला, बाकी का मामला जिस तरह से बन रहा था, मैं जानता था कि नीतीश कुमार बहुत दिन तक lalu yadav के साथ, ये मुझे नहीं मालूम इतना जल्दी सरकार टूट जाएगी। और हम लोग, मैं तो कभी सपने में भी सोचता था कि मैं फिर डिप्टी सीएम बनूंगा।
क्या सोच रहे थे आप कि आपकी सीएम बनेंगे सीधे?
नहीं नहीं बने, जो होगा चुनाव होगा, 5 साल इंतजार करेंगे, चुनाव में जो जनता आदेश देगी। लेकिन जो परिस्थिति बन गई उसमें नीतीश जी के लिए सरकार चलाना मुश्किल था। और कहीं नीतीश जी को भी लगा होगा कि भाई बीजेपी वाले ज़्यादा बेहतर हैं, इनके साथ मिलकर ज़्यादा बेहतर तरीके से सरकार चलाया जा सकता है, डिलीवर किया जा सकता है। और 3 साल में लोगों ने देखा, देख रहे हैं लोग जो।